हमारे कुछ विद्यार्थियों ने जो B.Ed और D.El.Ed में वर्तमान में अध्ययनरत हैं, उन लोगों ने कुछ बिंदुओं पर अध्ययन अध्यापन करने की चर्चा करने हेतु तो हमें दूरभाष से सुनाई दिया है। जैसे D.El.Ed फर्स्ट सेमेस्टर के फर्स्ट पेपर में पहला पेपर है, उसका नाम है बाल विकास एवं सीखने की प्रक्रिया। इसमें बच्चों ने ध्यान, रुचि और स्मृति पर चर्चा करने के लिए मुझसे कहा है। और B.Ed के भी विद्यार्थियों ने, चूंकि यह B.Ed में भी है, ध्यान, रुचि और स्मृति, क्योंकि ये सब अधिगम को प्रभावित करने वाले कारक हैं, तो इसलिए इन बिंदुओं पर चर्चा आइए हम आप सब करते हैं। तो सबसे पहले चर्चा करते हैं, टॉपिक है Attention, हिंदी में इसको कहते हैं ध्यान, या किसी किसी पुस्तक में लिखा है अवधान। ध्यान या अवधान दोनों का आशय एक ही है। किसी कार्य को सफलतापूर्वक पूरा करने के लिए ध्यान को केंद्रित करना पड़ता है। बिना ध्यान के न तो प्रत्यक्षीकरण हो पाता है और न कार्य में मन लगता है और न उसमें सफलता ही मिलती है। शिक्षा की प्रक्रिया में ध्यान या अवधान का महत्वपूर्ण स्थान है। बिना इसके हम शिक्षा के क्षेत्र में एक भी पग आगे नहीं बढ़ सकते। जो बालक शरीर से तो कक्षा में बैठा रहता है, किंतु उसका ध्यान किसी दूसरी वस्तु में लगा है, तो वह कक्षा में उपस्थित रह करके भी कोरा ही रह जाता है, उसके ज्ञान में कोई वृद्धि नहीं हो पाती है। इस प्रकार वह अपना और अपने अध्यापक का समय एवं श्रम दोनों व्यर्थ कर देता है। पहले मनोवैज्ञानिक अवधान को एक मानसिक शक्ति मानते थे। उनका विचार था कि अवधान की शक्ति का प्रयोग किसी भी कार्य में किया जा सकता है।
अवधान में चेतना महत्वपूर्ण भूमिका का निर्वाह करती है। चेतना को किसी वस्तु या विचार में केंद्रित करना अवधान कहलाता है। हमारे आसपास के वातावरण में अनेकों उत्तेजनाएँ उपस्थित रहती हैं। एक समय में हम केवल एक ही उत्तेजना पर अपनी चेतना केंद्रित कर सकते हैं। हमारी चेतना जिस उत्तेजक वस्तु पर केंद्रित हो जाती है, हम उसी पर ध्यान देने लगते हैं। हम एक समय में केवल एक ही उत्तेजना पर ध्यान केंद्रित कर सकते हैं। इस प्रकार हमारा ध्यान या अवधान एक समय में केवल एक स्थान पर ही हो पाता है। जैसे उदाहरणार्थ कभी-कभी हम पढ़ने बैठते हैं, थोड़ी देर बाद हमारी चेतना हमारी पाठ्य वस्तु से हट जाती है और हम अपने किसी मित्र के बारे में मन ही मन सोचने लगते हैं। ऐसे समय में आँखें अक्षरों और शब्दों को देखती तो रहती हैं और हम आगे पढ़ते चले जाते हैं, किंतु हमने क्या पढ़ा यह हम नहीं जान पाते। जब हमारी चेतना लौटती है तो हम अपनी स्थिति का पता चलता है हमारी, तो हम कुछ समझ ही नहीं सकते। जब दोबारा हम सोचकर पढ़ते हैं और पठित वस्तु पर अवधान केंद्रित करते हैं तो पठित वस्तु का भाव हमारी समझ में आ जाता है। मार्गन के शब्दों में मार्गन ने कहा है कि चेतनाएँ दो प्रकार की होती हैं, केंद्रवर्ती चेतना और प्रांतवर्ती चेतना। केंद्रवर्ती चेतना में हमारा ध्यान किसी एक विशेष वस्तु पर केंद्रित होता है और आसपास की वस्तुओं का ध्यान नहीं रहता। प्रांतवर्ती चेतना में आसपास की वस्तुओं पर भी ध्यान चला जाता है। जब हम अपने अध्ययन कक्ष में बैठकर किसी पुस्तक का अध्ययन करते रहते हैं तो हमारा ध्यान पुस्तक में ही जमा रहता है। इसका कारण है कि पुस्तक हमारी चेतना के केंद्र भाग में है। कक्ष में कई अन्य वस्तुएँ भी होती हैं जिसकी जानकारी हमें रहती है, परंतु वे हमारी चेतना के प्रांत भाग में रहती हैं। इस प्रकार हम देख सकते हैं कि केंद्रवर्ती चेतना ही अवधान का आधार है। आइए अवधान की परिभाषाओं पर चर्चा करते हैं।
मनोवैज्ञानिक रास अवधान की परिभाषा लिखते हैं, किसी विषय के विचार को स्पष्ट रूप से मन के सामने ले आने की प्रक्रिया ध्यान कहलाती है। अकॉर्डिंग रास, किसी विषय के विचार को स्पष्ट रूप से मन के सामने ले आने की प्रक्रिया ध्यान कहलाती है। In English, attention is a process, A double T E N T I O N, attention is a process of getting an object of thought clearly before the mind. Ross ने अपनी पुस्तक ground work of educational psychology नामक पुस्तक में, जिसका प्रकाशन 1951 में हुआ, इन्होंने अपनी पुस्तक के पेज नंबर 170 पर इस परिभाषा को परिभाषित किया है। तो आप लिखेंगे, परिभाषा लिखने के बाद, Attention is a process of getting an object of thought clearly before the mind. According Ross, book का नाम लिखेंगे ground work of educational psychology, page number 170। दूसरे मनोवैज्ञानिक हैं, इनका नाम है मॉर्गन एवं Gilliland, M O R G A N Morgan and Gilliland, G I double L I L A N D. इनकी परिभाषा है, अपने वातावरण के किसी विशिष्ट तत्व की ओर उत्साहपूर्वक जागरूक होना ध्यान कहलाता है। यह किसी अनुक्रिया के लिए पूर्व समायोजन है। In English version, attention is being keenly, K double E N L Y, alive, A L I V, to some specific factor in our environment. Full stop. It is a preparatory adjustment for response. It is a preparatory, P R E P A R A T O R Y, adjustment for response. According Morgan. पुस्तक का नाम इनके है मॉर्गन के, an introduction of an introduction to psychology, 1942 में इसका पब्लिकेशन हुआ। इसके पेज नंबर 128 पर यह परिभाषा दी गई है।
तो मॉर्गन, फिर किताब का नाम लिखेंगे आप, an introduction to psychology, page number 128। एक मनोवैज्ञानिक है, उनका नाम है Dumville, D U M V I double L E, Dumville. किसी एक विषय पर चेतना को केंद्रित करना ध्यान कहलाता है। किसी एक विषय पर चेतना को केंद्रित करना ध्यान कहलाता है। Attention is the concentration of consciousness upon one object rather than upon rather. Attention is the concentration, C O N C E N T R A T I O N, concentration of consciousness, C O N S C I O U S N E S S, consciousness upon one object rather than upon another, rather than upon rather. किसी एक विषय पर चेतना को केंद्रित करना ध्यान है। अकॉर्डिंग डमविले, इनकी पुस्तक का नाम है the fundamental of psychology, edition third, page number 315। इस प्रकार से मैंने ध्यान को परिभाषित करने की कोशिश किया, यानी ध्यान की जो परिभाषाएँ दी गई हैं उसको मैंने बताने की आपको कोशिश किया। आइए चर्चा करते हैं कि जो ये परिभाषाएँ दी गई हैं, इन परिभाषाओं के द्वारा हम ध्यान के अर्थ को या उसकी प्रकृति को कैसे समझेंगे, यानी ध्यान की प्रकृति इन्हीं परिभाषाओं के आधार पर। ध्यान की प्रकृति के संबंध में जो महत्वपूर्ण तथ्य हैं जिनकी ओर वो परिभाषाएँ संकेत करती हैं वो निम्न हैं। नंबर एक, किसी विशिष्ट वस्तु पर चेतना को केंद्रित करना ही ध्यान है।
आइए इसको थोड़ा सा हम एक्सप्लेन करें। जो डमविले की परिभाषा है, किसी विशिष्ट वस्तु पर चेतना को केंद्रित करना ही ध्यान है। व्याख्या इसकी, हम किसी विशेष समय में वातावरण संबंधी कई वस्तुओं को देखते हैं और उनमें से अधिकांश वस्तुओं के प्रति सचेत रहते हैं। उदाहरण स्वरूप, कक्षा में ब्लैक बोर्ड पर लिखी जा रही बातों की ओर देखते हुए भी विद्यार्थी कक्षा की दीवारों पर टंगे चार्टों, अध्यापक की उपस्थिति तथा अपने आसपास बैठे हुए विद्यार्थियों की उपस्थिति तथा उनकी क्रियाओं के प्रति सचेत रहता है। परंतु वह इन तमाम वस्तुओं के प्रति स्पष्ट रूप से सचेत नहीं होता, क्योंकि एक ही समय में वह केवल एक ही वस्तु की ओर स्पष्ट रूप से सचेत हो सकता है। अतः किसी एक वस्तु विचार या क्रिया पर चेतना केंद्रित करने से हमें उस वस्तु विचार या क्रिया को अच्छी तरह समझने की योग्यता प्राप्त होती है। चेतना को केंद्रित करने की यह प्रक्रिया जब हम अन्य वस्तुओं की अपेक्षा किसी एक विशेष वस्तु की ओर अधिक सचेत होते हैं, ध्यान कहलाती है। दूसरी परिभाषा है, अवधान निरंतर चल, चलता रहता है। इस ओर हम अपनी व्याख्या देते हैं। Attention is constantly shifting. जब हम किसी एक विषय पर ध्यान दे रहे होते हैं तब हम उसके प्रति स्पष्ट रूप से सचेत होते हैं, क्योंकि हमारी चेतना उस पर केंद्रित होती है। परंतु उस समय उन विषयों एवं क्रियाओं का क्या होता है जिन पर हमारी चेतना केंद्रित नहीं होती? क्या हमें उन विषयों की ओर क्रियाओं का ज्ञान होता है या नहीं? अवश्य होता है, परंतु इतना स्पष्ट नहीं होता जितना ध्यान केंद्रित विषय पर होता है। ऐसा क्यों? इसका कारण चेतना का विभाजन है। किसी विशेष समय में चेतना दो भागों में विभक्त हो जाती है, केंद्रीय चेतना और तटवर्ती चेतना। जब हमारा ध्यान ब्लैक बोर्ड की ओर होता है और हमारी चेतना उसी पर केंद्रित होती है, तो अन्य वस्तुएँ यानी अन्य वस्तुएँ एवं क्रियाएँ तटवर्ती चेतना में रहती हैं। उनके प्रति हम केवल आंशिक रूप से ही सचेत रहते हैं। ये दोनों प्रकार की चेतनाएँ एक दूसरे का स्थान भी ले सकती हैं। अर्थात एक समय जो वस्तु हमारी चेतना के केंद्र में रहती है, दूसरे समय वही वस्तु हमारी तटवर्ती चेतना में पहुँच सकती है। अतः ध्यान लचीला और गतिशील होता है।
अगला परिभाषा में अगला पॉइंट हमको मिलता है, ध्यान चयन प्रधान होता है। Attention is selective. वातावरण में विभिन्न प्रकार के उत्तेजक होते हैं जो व्यक्ति को प्रभावित करने का प्रयास करते हैं। उदाहरण स्वरूप, एक ओर रेडियो से संगीत प्रसारित हो रहा है, दूसरी ओर कई व्यक्ति बातें कर रहे हैं, तीसरी ओर गली से शोर आ रहा है। ये सब हमारी एक ही ज्ञानेंद्रिय को प्रभावित करने वाली चीजें हैं। हमारी अन्य ज्ञानेंद्रियों को प्रभावित करने वाले उत्तेजक भी हमारा ध्यान अपनी ओर आकर्षित करने का प्रयास करते हैं, जैसे सिरदर्द, अत्यधिक गर्मी, सर्दी आदि। हम एक ही समय इन सभी बातों पर बराबर ध्यान नहीं दे सकते, अतः इन सब के प्रति हमारी प्रतिक्रिया बिल्कुल भिन्न होती है। हमारी प्रतिक्रिया चयन प्रधान होती है। केवल वही उद्दीपन हमारा ध्यान अपनी ओर आकर्षित करने की योग्यता रखते हैं जिनके प्रति हमारी रुचि होती है। शेष उद्दीपनों की हम अवहेलना कर देते हैं। जो उद्दीपक अत्यंत महत्वपूर्ण एवं उपयोगी होता है वह तत्काल हमें अपनी ओर आकर्षित कर लेता है। इस प्रकार ध्यान का क्षेत्र हमेशा सीमित रहता है और उसमें किसी विशिष्ट उद्दीपन का चुनाव होता है। ध्यान की परिभाषाओं से एक पॉइंट हमें और मिलता है, ध्यान तैयारी या जागरूकता की स्थिति है। Attention is a state of preparedness और अलर्टनेस। मॉर्गन एंड गिलीलैंड की जो परिभाषा है उसको अगर हम ध्यान में रखें तो ध्यान को एक ऐसी प्रक्रिया मानते हैं जिसमें अनुक्रिया के लिए पूर्व समायोजन किया जाता है। इस प्रक्रिया के दौरान प्राणी उद्दीपक की स्थिति के प्रति अनुक्रिया की तैयारी करता है या उसके अनुकूलन समायोजन करता है। दूसरे शब्दों में हम यूं कह सकते हैं कि वह शारीरिक, मानसिक एवं भावात्मक जागरूकता की प्रक्रिया में से गुजरता है। उद्दीपन के प्रति प्रभावशाली करने के लिए उसकी ज्ञानेंद्रियां समायोजन करती हैं। उसके सिर, आंखों आदि की मुद्रा एक विशेष रूप धारण कर लेते हैं। यहां तक कि मांसपेशियों में भी एक प्रकार की उत्तेजना दिखाई पड़ती है। ध्यान में केवल गत्यात्मक तैयारी ही नहीं होती, बल्कि मानसिकता मानसिकता जागरूकता या तैयारी भी इससे संबंधित होती है। किसी काम की ओर ध्यान देते समय व्यक्ति मानसिक रूप से भी जागरूक हो जा, जागरूक हो जाता है और उसकी मानसिक शक्तियां प्रभावशाली रूप से काम करने लगती हैं। अतः ध्यान प्राणी को समग्र रूप से जागरूक बनाता है।
इस प्रकार से मैंने ध्यान की जो परिभाषाएँ विद्वानों ने दे रखी हैं, उसको मैंने, उसकी व्याख्या देने की मैंने कोशिश किया। ध्यान के प्रकार, टाइप्स ऑफ Attention. रास के अनुसार ध्यान दो प्रकार का होता है। पहला ऐच्छिक ध्यान, दूसरा अनैच्छिक ध्यान। ऐच्छिक ध्यान, जब हम अपनी इच्छा से अवधान केंद्रित करते हैं तब यह ध्यान ऐच्छिक होता है। इसके भी दो प्रकार होते हैं, अविचारित ध्यान और विचारित ध्यान। अविचारित ध्यान क्या है? जब बिना विचार किए ध्यान केंद्रित हो जाता है तब उसे अविचारित ध्यान कहते हैं। विचारित ध्यान, जब विचार करने के पश्चात ध्यान केंद्रित किया जाता है तब उसे विचारित ध्यान कहते हैं। दूसरा अनैच्छिक ध्यान, जब इच्छा न होते हुए भी केंद्रण हो जाए तो उसे अनैच्छिक ध्यान कहते हैं। यह भी दो प्रकार का होता है, सहज ध्यान और बाध्य ध्यान। सहज ध्यान क्या है? जब मूल प्रवृत्तियों की प्रेरणा से ध्यान अपने आप केंद्रित हो जाता है तो उसे सहज ध्यान कहते हैं। इसमें व्यक्ति को कोई प्रयास नहीं करना पड़ता। बाध्य ध्यान, जब हमें किसी कारणवश बाध्य होकर ध्यान केंद्रित करना पड़ता है तो वह बाध्य ध्यान कहलाता है। यानी ध्यान के प्रकार में रास ने दो प्रकार बताया, ऐच्छिक और अनैच्छिक। ऐच्छिक में दो प्रकार, अविचारित और विचारित। अनैच्छिक में दो प्रकार, सहज और बाध्य। इसकी चर्चा मैंने आपको किया। ध्यान के प्रेरक, फैक्टर ऑफ Attention, इसके दो प्रेरक होते हैं, आंतरिक प्रेरक और बाह्य प्रेरक। आंतरिक प्रेरक कौन-कौन है, जरा आइए देखते हैं। ध्यान के आंतरिक प्रेरक दो हैं। क्योंकि ध्यान अंदर से होता है, ये मानसिक शक्ति है, बाहर का विषय नहीं है, ये ये अंदर का विषय है। इसलिए आइए आंतरिक प्रेरक पर हम चर्चा करें। आंतरिक प्रेरक हैं, पहला है इच्छा। जिस वस्तु की हमें इच्छा होती है उसी में ध्यान केंद्रित हो जाता है। दूसरा है रुचि। जिन वस्तुओं में हमारी रुचि होती है उन्हीं में ध्यान केंद्रित होता है। जब रुचि हट जाती है तो ध्यान भी हट जाता है। तीसरा है आदत। आदत भी ध्यान केंद्रित करने में सहायता करती है। जिन वस्तुओं के प्रयोग की ही आदत है उनमें ध्यान स्वतः केंद्रित हो जाता है। चौथा, मूल प्रवृत्तियाँ। मूल प्रवृत्तियों के कारण ही ध्यान केंद्रित होता है। जैसे भूख के समय ध्यान भोजन की ओर केंद्रित होता है। पांचवा है संवेग। संवेग भी ध्यान को आकर्षित करते हैं। छठा है पूर्वानुभव। जो वस्तुएँ हमारे अनुभव में पहले से आ चुकी हैं, उनकी ओर भी ध्यान केंद्रित हो जाता है। सातवां है प्रशिक्षण। प्रशिक्षण के द्वारा भी ध्यान केंद्रित होने लगता है। आठवां उद्देश्य। उद्देश्य में सफलता प्राप्त करने के विचार भी ध्यान को सफलतापूर्वक केंद्रित करते हैं। इस प्रकार से कुल आंतरिक प्रेरक जो हैं, वो हमारे अनुसार लगभग आठ हैं। पहला इच्छा, दूसरा रुचि, तीसरा आदत, चौथा मूल प्रवृत्तियाँ, पांचवा संवेग, छठा पूर्वानुभव, सातवां प्रशिक्षण, आठवां उद्देश्य, जिनके बारे में मैंने पूरा आपको बताया। दूसरा है बाह्य प्रेरक। बाह्य प्रेरक में पहला नवीनता, दूसरा परिवर्तनशीलता, तीसरा तीव्रता, चौथा पुनरावृत्ति, पांचवा गतिशीलता, छठा विषमता, सातवां उत्तेजक की स्थिरता और आठवां आकार। पहला नवीनता, बहुत यानी वस्तु की नवीनता अवधान को केंद्रित करती है, इसीलिए नई वस्तु की ओर हमारा ध्यान शीघ्रता से चला जाता है। परिवर्तनशीलता दूसरा पॉइंट, जब कभी एकाएक परिवर्तन होता है तो अवधान उधर केंद्रित हो जाता है। चलता हुआ पंखा जब एकाएक बंद हो जाता है तो हमारा उसी ओर ध्यान चला जाता है। तीसरा तीव्रता। तीव्रता भी अवधान को खींचती है। जब कोई ज़ोर से चिल्लाता है तो ध्यान उधर चला जाता है। जैसे क्लास चल रही है, बाहर कुछ लोग बोल रहे हैं तो ध्यान उधर चला जाएगा। चौथा पुनरावृत्ति। पुनरावृत्ति भी ध्यान को केंद्रित करती है। जब कोई बार बार एक बात को दोहराता है तो ध्यान उधर ही खिंच जाता है। पांचवा गतिशीलता। स्थिर वस्तु की अपेक्षा चलती फिरती वस्तु की ओर ध्यान जल्दी चला जाता है। छठा विषमता। विषमता भी अवधान पर प्रभाव डालती है। मोटे व्यक्ति के साथ पतले व्यक्ति का होना हमारा ध्यान आकर्षण है। सतवां उत्तेजक की स्थिरता। जब कोई उत्तेजक थोड़ी देर के लिए उपस्थित होता है तो हम उधर ध्यान नहीं देते, किंतु जब वह देर तक स्थिर रहता है तो हमारा ध्यान उधर केंद्रित हो जाता है। आठवां आकार, बड़ा आकार छोटे आकार की अपेक्षा ध्यान को अधिक आकर्षित करता है। तो इस प्रकार से ध्यान के प्रेरक हैं दो प्रेरक, आंतरिक प्रेरक और बाह्य प्रेरक। आंतरिक को मैंने बताया, इच्छा, रुचि, आदत, मूल प्रवृत्तियाँ, संवेग, पूर्वानुभव, प्रशिक्षण और उद्देश्य।
और बाह्य प्रेरक में नवीनता, परिवर्तनशीलता, तीव्रता, पुनरावृत्ति, गतिशीलता, विषमता, उत्तेजक की स्थिरता और आकार। इस प्रकार से ये ध्यान के प्रेरक हैं। ध्यान में बाधा डालने वाले कारण, अवधान के बाधा डालने वाले कारक। इसके निम्न कारक हैं। पहला, रुचि का अभाव। जिस वस्तु में हमारी रुचि नहीं होती उसकी ओर ध्यान केंद्रित नहीं होता। दूसरा, दूसरे शक्तिशाली प्रेरक। जब दूसरे शक्तिशाली प्रेरक उपस्थित हो जाते हैं तो ध्यान उनकी ओर चला जाता है। अतः हम जिस कार्य को ध्यानपूर्वक करते रहते हैं वह बंद हो जाता है। परीक्षा के दिनों में लाउडस्पीकरों पर इसी कारण प्रतिबंध लगा दिया जाता है, क्योंकि वे छात्रों के ध्यान को उनकी पुस्तकों में केंद्रित नहीं होने देते। तीसरा, असहाय वातावरण। अधिक गर्मी, सर्दी, शोर, कम या अधिक प्रकाश आदि भी ध्यान को केंद्रित करने में बाधा डालते हैं। चौथा, अनुचित वातावरण। अनुचित वातावरण भी ध्यान को केंद्रित होने में बाधा उत्पन्न करता है। पांचवा, दोषपूर्ण स्वास्थ्य। स्वास्थ्य ठीक न होने पर भी ध्यान केंद्रित नहीं हो पाता। बीमार बालक थोड़ी देर में पुस्तक अलग रख देता है क्योंकि पढ़ने में उसका ध्यान नहीं लगता। छठा है थकान। थकान के समय भी ध्यान केंद्रित करने में बड़ी कठिनाई होती है। इस प्रकार से मैंने ध्यान को बाधा डालने वाले जो कारक हैं उन पर मैंने चर्चा किया। फीचर्स ऑफ Attention, ध्यान के रूप। ध्यान के रूप पर अगर हम चर्चा करें तो ये चार प्रकार का हो सकता है। जैसे पहला है ध्यान विचलन, दूसरा है ध्यान विघ्न, तीसरा है ध्यान विभाजन, चौथा है ध्यान विस्तार। ये ध्यान के रूप हैं, इसकी चर्चा हम फिर कभी आगे कर देंगे। इस प्रकार से मैंने आपको ध्यान के बारे में बताने की कोशिश किया। ध्यान में व्यवधान होता है। ध्यान का उल्टा व्यवधान। व्यवधान क्या है? What is disattraction? जब हम किसी विशेष उद्दीपन वस्तु, व्यक्ति, विचार या क्रिया के प्रत्यक्षीकरण के लिए उस समय यानी उस पर अपना ध्यान केंद्रित कर रहे कर रहे होते हैं तो हमारे वातावरण में कोई न कोई ऐसी बात घटित होती है जिससे कि हमारा ध्यान प्रत्यक्षीकरण उद्दीपन से हटकर उस घटने वाली बात पर यानी उस घटने वाली घटना पर चला जाता है। इसके परिणामस्वरूप हमारे पहले से दिए जा रहे ध्यान की प्रक्रिया में रुकावट या बाधा खड़ी हो जाती है। प्रत्यक्षीकरण करते समय किसी भी एक स्थिति में ध्यान भंग होना, विचलित होना या उसे अपनी वर्तमान स्थिति से हटाकर किसी अन्य उद्दीपन अथवा आंतरिक या बाह्य घटना चक्र से जोड़ने की प्रक्रिया को व्यवधान कहा जाता है। ध्यान में विघ्न या तो बाह्य वातावरण में उपस्थित उद्दीपकों के जायज अथवा नाजायज हस्तक्षेप, कुचेष्टा अथवा धृष्टता से होता है अथवा यह व्यक्ति के शरीर और मन में आने वाले किसी विकार अथवा अस्वस्थता का परिणाम हो सकता है। दोनों ही अवस्थाओं में चाहे विघ्नकारी उद्दीपन बाह्य वातावरण में विद्यमान हो अथवा व्यक्ति के शरीर और मन मंदिर में, इसका कार्य वर्तमान प्रत्यक्षीकरण क्रिया को प्रभावित कर देता है। इससे व्यक्ति द्वारा वर्तमान में जिस उद्दीपन पर ध्यान दिया जा रहा है उसके दिए जाने में निश्चित रूप से बाधा पहुंचती है। इस प्रकार के विघ्नकारी तथा ध्यान में बाधा डालने वाले उद्दीपनों को मनोविज्ञान की भाषा में व्यवधानकर्ता या विघ्नकारी कहा जाता है। प्रोफेसर एच आर भाटिया ने ऐसे व्यवधानकारी उद्दीपनों की परिभाषा करते हुए लिखा है, कोई भी ऐसा उद्दीपन व्यवधानकारी कहलाता है जिसकी उपस्थिति ध्यान प्रक्रिया में बाधा डालती हो या हमारा ध्यान वांछित विषय से दूर ले जाती हो। In English, a distractor may be defined as any stimulus whose presence interferes with the process of attention or OR always away attention from the object to which we wish to attend. According H R Bhatia, इनकी पुस्तक है Elements of Educational Psychology third edition, जिसका प्रकाशन उन्नीस सौ अड़सठ में हुआ है। इस पुस्तक के पेज नंबर एक सौ उनतालीस पर यह परिभाषा उल्लिखित है। तो आप लिखेंगे, a distractor may be defined as any stimulus whose presence interferes with the process of attention or draws away attention from the object to which we wish to attend. According H R Bhatia, Elements of Educational Psychology, edition third, 1968, page number 139.
इस प्रकार से ध्यान में ध्यान भंग होने पर व्यवधान हो जाता है।